हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए long gown लेकर आए हैं और ये गाउन बहुत ही कम कपड़े में से हम बनाने वाले हैं।
इसके लिए हमने टू फैब्रिक ली है, एक हमने प्रिंटेड फैब्रिक ली है और दूसरी नेट फैब्रिक ली है। प्रिंटेड फैब्रिक हमने टू एंड हाफ मीटर ली है और जो नेट फैब्रिक है वो हमने टू मीटर ली है। और सबसे पहले हम प्रिंटेड फैब्रिक में से गाउन की कटिंग करेंगे और नेट फैब्रिक से हम गाउन को डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पे हमें इस फैब्रिक को फोल्ड करना है। ये जितनी भी फैब्रिक है हम इसे एक बार फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है, मैंने इसे एक बार फोल्ड किया है और अब मैं इसे तिरछा फोल्ड करूँगी। मैंने फैब्रिक को चौड़ाई में फोल्ड किया है एक बार और अब हमें इसे तिरछा फोल्ड करना है। जिस तरह हम dhoti salwar बनाते हैं और फैब्रिक को तब फोल्ड करते हैं, सेम ऐसे ही हमें उसी तरह फोल्ड करना है। और जो इधर की फैब्रिक है ये हमारी टू लेयर में है, हमें फैब्रिक को फुल लेयर तक ही रखना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक की हम कटिंग कर रहे हैं। तो हमारी ये फैब्रिक फुल लेयर में है और जो हमने फैब्रिक को कट किया है ये टू लेयर में थी और इसे हमने कट कर दिया है। अब हम गाउन की ड्राफ्टिंग कर रहे हैं। ये फैब्रिक की खुली साइड है और ये बंद साइड है। जो भी आपके शोल्डर हैं, जैसे कि शोल्डर हमारे फोर्टीन इंच हैं तो उसका हाफ हुआ सेवन इंच। तो कोने पर इंची टेप को रखना है और बंद साइड की तरफ हम सेवन इंच पे मार्क करेंगे। जो भी शोल्डर हो पहले कोने पर इंची टेप को रखें और आप मार्क करें। शोल्डर हम सेवन इंच ले रहे हैं तो कोने पर इंची टेप को रखते हुए हमने सेवन इंच पे मार्क किया है। और इसके बाद अब हम सेवन इंच तक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। आप देख लीजिए, पहले हमने सेवन इंच पे मार्क किया है और खुली साइड की तरफ हम सेवन इंच तक ऐसे लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। इस तरह जब हम शोल्डर लेते हैं अम्ब्रेला कट ड्रेस में तो शोल्डर हमारे सीधे आते हैं और यदि हम ऐसे इंची टेप को रख के सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये वी शेप में फैब्रिक कट हो जाएगी। इसलिए इस बात का आप ध्यान रखें, जितने आप शोल्डर रखें पहले बंद साइड की तरफ से मार्क करें, ठीक है। और इसके बाद अब हम यहाँ से गाउन की लेंथ रखेंगे। जिस भी साइज़ का आप गाउन बना रही हैं तो इस लाइन पे इंची टेप को रखना है और गाउन की फुल लेंथ लेनी है। ध्यान रखें, ये लेंथ आप बंद साइड की तरफ से रखें, खुली साइड की तरफ से हमें गाउन की लेंथ नहीं लेनी है। तो बंद साइड की तरफ से हम गाउन की फुल लेंथ ले रहे हैं। लाइन पे हमने इंची टेप को रखा है जहाँ से हमने शोल्डर की ड्राफ्टिंग की थी। यहाँ से अब हम गाउन की लेंथ ले रहे हैं। गाउन हम 54 इंच का बना रहे हैं।
तो हमें फिक्स लेंथ लेनी है, इसमें हम एक्स्ट्रा फैब्रिक ऐड नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे कोने पर ये हमारी गाउन की फुल लेंथ आ रही है। तो यहाँ पे हमने 54 इंच पे मार्क किया है और इसके बाद लाइन पे इंची टेप को रखते हुए वन साइड की तरफ हम सेवन इंच पे मार्क करेंगे और फिर हम यहाँ पे भी सेवन इंच ही चौड़ाई ले रहे हैं। और अब हम आर्म होल्स के लिए सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे, क्योंकि आर्म होल्स की लेंथ हम सेवन इंच रखेंगे तो इसलिए हमने वन साइड की तरफ भी सेवन इंच पे मार्क किया है, फिर सेवन इंच ही चौड़ाई ली है और अब हम सेवन इंच ही आर्म होल्स की लेंथ ले रहे हैं। तो यहाँ पे हम सेवन इंच तक आर्म होल्स की लेंथ रखेंगे और लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। और इसके बाद सेवन इंच आर्म होल्स की लेंथ लेने के बाद इस लाइन को हम बाहर की तरफ ड्रॉ करेंगे। खुली साइड की तरफ हमें इस लाइन को ड्रॉ करना है। और इसके बाद जिस भी साइज़ का आप गाउन बना रही हैं, जैसे कि गाउन हम थर्टी एट इंच का बना रहे हैं तो चौड़ाई थर्टी एट इंच है तो उसका फोर्थ हुआ नाइन एंड हाफ इंच और हाफ इंच की हम लूजिंग रखेंगे तो यहाँ पे हम टेन इंच पे मार्क कर रहे हैं। इसके बाद one and half inch fabric हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। और अब हम कमर की ड्राफ्टिंग करेंगे। आर्म होल से जो हम मार्क करेंगे वो हम एट इंच पर करेंगे। साइज़ थर्टी एट इंच है तो इसलिए हमने एट इंच पे मार्क किया है। साइज़ कम हो तो आप सेवन इंच पे मार्क करें कमर की ड्राफ्टिंग के लिए। और यहाँ पे हमें कमर का फोर्थ भाग लेना है। कमर साइज़ है थर्टी फोर इंच तो उसका फोर्थ हुआ eight and half inch, half inch की लूजिंग। तो यहाँ पे हम नाइन इंच पे मार्क करेंगे और इसके बाद one and half inch fabric हम यहाँ भी मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। और फिर हमें लाइन ड्रॉ करनी है। जो मार्क हमने किए हैं इस तरह से हम लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। हम फोर्थ भाग इसलिए रखते हैं कमर की ड्राफ्टिंग के लिए और जो हम चौड़ाई पे मार्क करते हैं तभी हम फोर्थ भाग ही रखते हैं क्योंकि हम फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड करते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पे ये सीधी लाइन ड्रॉ कर रहे हैं जहाँ पे हमने कमर की ड्राफ्टिंग की है तो वन साइड की तरफ भी हमें इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। और अब हमें ये देखना है इस लाइन से
जो हमने गाउन की लेंथ 54 इंच ली थी,
तो इस लाइन से वो लेंथ कितनी बची हुई है। तो लाइन पे हमें इंची टेप को रखना है।
और इंची टेप को 54 वाले मार्क तक रखना है और देखना है कि इसकी लेंथ वहाँ पे कितनी आ रही है। तो ये हमारी 39 इंच है। तो इस लाइन से वो लेंथ हमारी 39 इंच आ रही है। तो अब हम खुली साइड की तरफ इंची टेप को रखेंगे जहाँ पे हमने कमर की ड्राफ्टिंग की है और हम यहाँ पे 39 इंच पर ही मार्क करेंगे। और आप इस इंची टेप को जितना चाहें तिरछा रख सकती हैं। यदि आप इसका घेर 10 मीटर तक रखना चाहती हैं तो आप इंची टेप को फुल तिरछा कर सकती हैं। तो यहाँ पे हमने ऐसी तिरछी लाइन ड्रॉ की है और आप देख लीजिए इस तरह से हमें लाइन पे इंची टेप को रखते हुए 39 इंच पे मार्क करते हुए गाउन के घेर की ड्राफ्टिंग करनी है। ध्यान रखें इंची टेप को आप लाइन पे रखते हुए ही घेर की ड्राफ्टिंग करें। तो यहाँ पे हम 39 इंच पे आ, ये लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, आप देख लीजिए इस तरह से। और ये बहुत ही आसान तरीका है जो हम आज आपके लिए लेकर आए हैं डिज़ाइनर गाउन बनाने का। और बनने के बाद इसकी लुक बहुत ही सुंदर आती है, आप एक बार ट्राई ज़रूर करें। इसके बाद अब हमें वो फैब्रिक लेनी है जिससे हम ये डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने इस फैब्रिक को एक बार फोल्ड किया है, अर्ज में आप देख लीजिए, और फिर हम इसे ऐसे चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। ये हमारी टू मीटर फैब्रिक है। तो यहाँ पे हमने इसे फोर लेयर में फोल्ड किया है और हम वन एंड हाफ इंच इस फैब्रिक को प्रिंटेड फैब्रिक के ऊपर रखेंगे और हमें उसी लाइन पर वो लाइन ड्रॉ करनी है इस फैब्रिक के ऊपर जो हमने ड्राफ्टिंग करते टाइम ये लाइन ड्रॉ की थी। आप फैब्रिक को पहले रखने के बाद भी इस ड्राफ्टिंग को कर सकती हैं। और हमने फैब्रिक को इस तरह से फुल लेयर में फोल्ड किया है। ध्यान रखें इस फैब्रिक की वन साइड वन साइड की तरफ ही होनी चाहिए। अब हम आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग कर रहे हैं। आर्म होल्स की लेंथ जो भी हो सेंटर पे हमने मार्क किया है और यहाँ पे हम वन एंड हाफ इंच तक ऐसे तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे कोने पर और फिर हमें गोलाई करनी है। ये हमारे बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है और फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए जो मार्क हमने सेंटर पे किया था, हाफ इंच हम इस मार्क को गले की तरफ करेंगे और हाफ इंच हमें इस कोने पर मार्क करना है और गोलाई करनी है। ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। और इसके बाद हम आपको गले की ड्राफ्टिंग करना बताएंगे।
वन साइड की तरफ हमें इंची टेप को रखना है और टू एंड हाफ इंच पे हम मार्क करेंगे गले की ड्राफ्टिंग के लिए। यहाँ पे हमें टू एंड हाफ इंच पे मार्क करना है और फ्रंट गले की लेंथ हम सेवन इंच रखेंगे, तो सेवन इंच तक हमें ऐसे सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। इस तरह से आप सीधी लाइन ड्रॉ करें और फिर हमें ऐसे बॉक्स बनाना है और हाफ इंच पर हमें गले की गोलाई करनी है। तो कोने पर हम इंची टेप को रखेंगे और हाफ इंच तक ऐसे तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और गोलाई करेंगे। ये हमारा फ्रंट गला रहेगा। यदि बैक और फ्रंट गला बराबर रखना चाहती हैं तो आप साथ में ड्राफ्टिंग करें। एक मार्क हम आर्म होल्स की तरफ करेंगे, हाफ इंच पर गले की तरफ हम इसे ऐसे तिरछा ड्रॉ करेंगे। और जो हमारा बैक गला रहेगा उसकी लेंथ हम ले रहे हैं फाइव इंच। फाइव इंच में हमने मार्क किया है और ऐसे बॉक्स बना के हमें हाफ इंच पर गले की गोलाई करनी है। तो जो ये गाउन है इसकी फुल ड्राफ्टिंग हो गई है। अब हम कटिंग करेंगे। पहले हम बैक गले की कटिंग करेंगे और इसके बाद हमें इसे शोल्डर की तरफ से कट करना है और फिर हमें बैक आर्म होल्स की कटिंग करनी है और इसके बाद हम इसे साइड से कट करेंगे। तो इस तरह से आप इसकी कटिंग कर लें और इसके बाद आप इसे बॉटम पार्ट से कट कर लें। ध्यान रखें वन साइड की तरफ से फैब्रिक को हम अलग नहीं करेंगे यहाँ से। और इसके बाद एक पीस को हम अलग करेंगे, बैक पीस को। फ्रंट पीस को हमें अच्छे से फोल्ड करना है, फ्रंट गले की कटिंग करनी है और इसके बाद आप फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग करें। तो यहाँ पे हम फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग कर रहे हैं। तो जो ये गाउन है इसकी कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। एक बार हम आपको इसे रख के दिखा रहे हैं। हमने प्रिंटेड फैब्रिक वाले पीस इस तरह से रखे हैं और नेट फैब्रिक को हमें यहाँ पे ऐसे सिलना है और कटिंग और ड्राफ्टिंग पूरी हो गई है।
अब मैं आपको इसे सिलना बता रही हूँ।
तो सबसे पहले हमें गला बनाना है। तो सिंपल गला है, गला हमने बना लिया है। सिंपल गले की वीडियो चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से देख लें। इसके बाद अब हम बॉटम पार्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पे ये गाउन के बॉटम पार्ट का सेंटर है और जो हमने ये नेट फैब्रिक कट की थी यहाँ पे हम इसे रखेंगे। प्रिंटेड फैब्रिक को हमें सीधा रखना है और नेट फैब्रिक को हमें बैक साइड की तरफ से रखना है। जो सीधी साइड है नेट की, यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है, इस बात का आप ध्यान रखें।
तो यहाँ पे हम इसे पिनअप कर रहे हैं। नेट को हमें बैक साइड की तरफ से रखना है और ऐसे आप पूरे बॉटम पार्ट पर इस नेट को पिनअप कर लें।
जैसे मैंने इसे इधर की तरफ से पिनअप किया है, ऐसे आप दूसरी तरफ से भी पिनअप कर लें। और पिनअप करने के बाद अब हम ये सिलाई लगा रहे हैं। और फ्रेंड्स, जब भी आप सिलाई लगाएं, सिलाई आपकी एक ही सीध में हो, इस बात का आप ध्यान रखें। शुरुआत में हमने हाफ इंच फैब्रिक रखी है सिलाई में, तो आपको लास्ट तक हाफ इंच फैब्रिक ही रखनी है सिलाई में। और ध्यान रखें, नेट फैब्रिक को आपको खींचना नहीं है बिल्कुल भी, और ना ही प्रिंटेड फैब्रिक को खींचना है। अच्छे से रखते हुए आपको ये सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हमने ये सिलाई लगा ली है। इसके बाद अब हम इस फैब्रिक को सीधा रखेंगे, हमें इसे सीधा करना है। बैक साइड की तरफ से हमने इसे सिला है और अब हम इसे सीधी तरफ से रखेंगे। और ध्यान रखें, जो प्रिंटेड फैब्रिक है यहाँ पे हम सिलाई वाली साइड को ऊपर की तरफ करेंगे और लेस को हमें रखना है और सिलाई लगानी है। लेस लगाने से और भी अच्छी लुक आएगी। तो अब हम प्रिंटेड फैब्रिक पर लेस को रखते हुए सिलाई लगा रहे हैं और ऐसे ही हमें पूरी फैब्रिक में ये सिलाई लगानी है। किसी भी पीस को हमें खींचना नहीं है। तो यहाँ पे हमने लेस को सिल लिया है, पूरे में हमने लेस लगाई है। अब हम बॉटम पार्ट की तरफ लेस लगाएंगे। तो नेट फैब्रिक को हम सीधी तरफ फोल्ड करेंगे हाफ इंच और लेस को हमें रखना है सीधी तरफ ही। और अब हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हम ये सिलाई लगा रहे हैं। ध्यान रखें, अब की बार भी हमें नेट को खींचना नहीं है, हमें इसे हल्के हाथ से फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है। तो बॉटम पार्ट पे हमने यहाँ पे ये लेस लगा ली है, आप देख सकती हैं, और बहुत ही सुंदर इसकी लुक आई है। और इस पीस को हमने तैयार कर लिया है, फ्रंट पीस को, बैक पीस को भी सेम ऐसे ही तैयार करना है। एक पीस को हमने सीधी तरफ से रखा है और बैक पीस को हम बैक साइड की तरफ से रख रहे हैं, उल्टी तरफ से। और अब हमें शोल्डर की तरफ सिलाई लगानी है पहले, और इसके बाद मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आर्म होल से लेकर बॉटम पार्ट तक सिलाई लगानी है। तो सबसे पहले हम शोल्डर को सिल रहे हैं।
फ्रेंड्स, यदि आप सिलाई फिनिशिंग से करना चाहती हैं तो आप सिलाई को एक ही सीध में रखें, जैसे कि जितनी फैब्रिक आपने शुरुआत में रखी है उतनी ही आपको लास्ट तक रखनी है। तो शोल्डर पे सिलाई लगाने के बाद अब हम आर्म हॉल से लेकर बॉटम पार्ट तक सिलाई लगाएंगे। तो यदि आप इसमें आर्म हॉल्स पे पाइपिंग लगाना चाहती हैं तो पहले आप पाइपिंग लगा लें, इसके बाद आर्म हॉल से लेकर बॉटम पार्ट तक सिलाई लगाएं। यदि बाजू लगाना चाहती हैं तो पहले आप साइड में ये सिलाई लगा लें आर्म हॉल से लेकर बॉटम पार्ट तक। तो यहाँ पे हम ये सिलाई लगा रहे हैं। ध्यान रखें जो ड्राफ्टिंग हमने कटिंग करते टाइम की थी उसी पर आपको ये सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हम ये सिलाई लगा रहे हैं और सेम ऐसे ही आपको दूसरी तरफ भी सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हमने ये सिलाई लगा ली है और ये सिलाई हमने बॉटम पार्ट तक लगाई है और ऐसे ही आप दूसरी तरफ भी ये सिलाई लगा लें और इसके बाद आपको बाजू लगानी है। और बाजू लगाने की वीडियो हमने चैनल पे अपलोड कर रखी है, किस तरह से लगाते हैं आप वहाँ से देख कर लगा लें। और गाउन हमारा कंप्लीट हो गया, बहुत ही सुंदर बन के आया है। यदि फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें
और वीडियो को लाइक करें। और आपको गाउन की कटिंग और stitching में कहीं भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकती हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।